मैं डॉक्टर खुश्बू और आज मैं आपको बताऊंगी मास्क एकने मास्क पहनने से जो पिंपल्स हो रहे हैं उसके बारे में जब हमारी स्कीन में बहुत जादा स्वेटिंग एखटी हो जाती है मास्क पहनने से तो वहाँ पे बैक्टेरिया और फंगस ग्रो करके पिंपल्स बना देता हैं जिसको मास्क एकने कहते हैं इन मास्क एकने के प्रिवेंशन के लिए एक तो आपको कॉटन का मास्क पहनना है अंदर की तरफ उसके उपर से आप N95 या सर्जिकल मास्क पहन सकते हो क्योंकि कॉटन पसीने को एब्जर्ब करेगा और महां पे पसीन पर रहेगा तो मास्क एकने के प्रिवेंशन होगा साथ में आपको नेडॉक्सन क्रेम लगा नी है अगर आपको एकने हो रहे हैं तो रात बात sólo का नेडॉक्सन क्रीम लगा सकते हो अपने face को आपको बीट विश में wash करना है plain water से भी आप wash कर सकते हो या cleansing form sabamate का आता है उससे wash कर सकते हो उसके बाद आपको थोड़ी देर अपने face को खुला रखना है अगर आपके लिए possible है आपके आसपास लोग नहीं है तो आप अपना mask बीश में कुछ minutes के लिए उतार सकते हो जब आप घर जाते हो तो आपको थंड़े पानी में ताल डिप करके उस area को cool करना है क्योंकि वहाँ पर heat बहुत आज़ा जनलेट हो रही है mask पहनने की बज़े से तो इस तरीके से आप mask acne को prevent कर सकते हो ये था ये छोटा सा वीडियो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को subscribe जरूर कीजिए thank you